हेलो किसान भाइयों, मेरे सभी सम्मानित किसान भाइयों को प्यार भरा नमस्कार। किसान भाइयों, गेहूं की प्रथम सिंचाई कब करें, इस संबंध में ये वीडियो बनाया गया है। किसान भाइयों, वीडियो शुरू करने से पहले एक आपसे छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। किसान भाइयों, हमें गेहूं की प्रथम सिंचाई, गेहूं की बुआई अगर खेत की छपाई करने के बाद की गई है तो हमें 25 से 30 दिन के बाद हमें प्रथम सिंचाई कर देनी चाहिए। अगर ऐसे धान काटने के बाद ऐसे गेहूं की बुआई कर दी गई है तो हमें 20 से 25 दिन के अंदर प्रथम सिंचाई अवश्य कर देनी चाहिए। किसान भाइयों, कुछ किसान भाई हमारे गलती ये करते हैं कि गेहूं की फसल बड़ी बड़ी क्यारियां बना देते हैं, जिससे सींचने में भी काफ़ी दिक्कत होती है। किसान भाई, खेत के अनुसार अगर खेत समथल है तो क्यारियां अपने हिसाब से डालें। इससे क्या होगा कि सिंचाई करते समय हमें कोई परेशानी नहीं होगी। किसान भाइयों, प्रथम सिंचाई करने के बाद हमें सभी पोषक तत्वों से युक्त फर्टिलाइज़र का प्रयोग करना चाहिए, जिससे हमारी फसल काफ़ी अच्छी बढ़वार हो सके। किसान भाइयों, बीस से पच्चीस दिन के अंदर सिंचाई करने से हमें ये फ़ायदा होगा कि हमारी जो गेहूं की फसल है उस समय बढ़ने की अवस्था होती है, काफ़ी ग्रो कर रही होती है। इस अवस्था में अगर पर्याप्त नमी नहीं होगी तो हमारी फसल कमज़ोर हो जाएगी। इसलिए हमें प्रथम सिंचाई 20 से 25 दिन के अंदर अवश्य कर देनी चाहिए। किसान भाइयों, सिंचाई करने के बाद हमें यूरिया खाद के साथ हमें सागरिका सल्फर उपलब्ध है मार्केट में, वो आप ला के डालिए, जिससे आपकी गेहूं की फसल काफ़ी अच्छी व काफ़ी स्वस्थ होगी, जिससे काफ़ी आपको फ़ायदा होगा। किसान भाइयों, आप हमारी गेहूं की फसल ये देख सकते हैं, इसमें हमने प्रथम सिंचाई करने के बाद यूरिया के साथ सागरिका सल्फर का प्रयोग किया था। किसान भाइयों, हमारी फसल गेहूं की फसल में कोई भी पेड़ पीलापन नहीं है, आप देख सकते हैं कोई भी पेड़ पीलापन के शिकार नहीं है। सागरिका सल्फर हमारी फसल को स्वस्थ और बढ़वार करने के लिए काफ़ी मददगार होता है। किसान भाइयों, कुछ किसान भाइयों की गेहूँ की फसल पीलापन आ जाता है। वो इसलिए आ जाता है क्योंकि उसमें कुछ पोषक तत्वों की कमी हो जाती है और कुछ किसान भाई लेट सिंचाई करते हैं, इसलिए भी उनकी फसल पीली पड़ने लगती है। किसान भाइयों, इन सबसे छोटी छोटी बातों से बचें और अपनी गेहूँ की फसल काफ़ी अच्छी पैदावार करें। किसान भाइयों, हम अब अपने खेत में दूसरी सिंचाई बस दो तीन दिन बाद कर देंगे। प्रथम सिंचाई के 25 से 30 दिन के अंदर आवश्यकता अनुसार कहीं अपने क्षेत्र के मौसम के अनुसार 25 20 से 25 दिन बाद हमें दूसरी सिंचाई भी कर देनी चाहिए। कुछ जगह पर मौसम अनुकूल रहता है तो वहाँ पर हाली सिंचाई करनी पड़ती है और कुछ जगह का मौसम नमीदार रहता है, इसलिए हमें अपने क्षेत्र के मौसम के अनुसार सिंचाई करनी चाहिए। सिंचाई करने के बाद हमें दूसरी सिंचाई में कुछ पोषक तत्व फर्टिलाइज़र का भी प्रयोग कर देना चाहिए, जिससे ये होगा कि बढ़वार काफ़ी बढ़िया फसल की होगी। किसान भाइयों, हमें जो मार्केट में यूरिया खाद बोरी में मिलती है, उसके जगह पे अगर हम टॉप स्प्रे करें तो उससे हमारी फसल काफ़ी अच्छी ग्रो करेगी। टॉप स्प्रे करने से किसान भाइयों आपको दो फ़ायदे होंगे। एक तो आपकी लागत कम होगी और ये जो खाद की अंधाधुंध अंधाधुंध हो रहा है प्रयोग, उस पर भी लगाम लगेगी। टॉप स्प्रे करने से किसान भाइयों, गेहूँ की फसल हो या कोई भी फसल हो, काफ़ी अच्छी ग्रो करती है। इसलिए हमें टॉप स्प्रे करना चाहिए फसल में। अब हम इसमें दोबारा टॉप स्प्रे करेंगे। किसान भाइयों, टॉप स्प्रे करें और अधिक मुनाफा कमाएँ। टॉप स्प्रे करने से किसान भाई फसल तो बढ़ती ही है, साथ में हमारा बजट भी कम लगता है, इसलिए टॉप स्प्रे पे अधिक ध्यान दें। आजकल तो मार्केट में लिक्विड में सभी पोषक तत्व उपलब्ध हैं, वहाँ से लाइए और अपनी फसल पर छिड़काव करिए, जिससे आपकी फसल काफ़ी अच्छी हो। धन्यवाद किसान भाइयों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद किसान भाई।